आए दिन सोशल मीडिया पर वीडियोस वायरल होते रहते हैं, लेकिन इस बार का जो वीडियो वायरल हो रहा है वो कभी भी किसी अवार्ड फंक्शन में नहीं हुआ होगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं DRV news. DRV news में आप सभी का स्वागत है। मैं मेघा खाड़े। ऑस्कर फंक्शन के चलते जो होस्ट है Chris Rock, उन्होंने famous actor Man in Black के फेमस एक्टर Will Smith की पत्नी के गंजेपन का मजाक उड़ाया। लॉस एंजलिस के डॉल्बी थिएटर में 94 ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी चल रही थी। इसी दौरान मंच पर आए Chris Rock ने एक्टर Will Smith की पत्नी जेडा पिंकेट स्मिथ को लेकर मजाक किया, जिसके बाद Will Smith अपनी सीट से उठकर मंच पर गए और Chris Rock को जोरदार थप्पड़ जड़ दिया। विल ने रॉक को वार्निंग देते हुए कहा कि उनकी पत्नी का नाम कभी भी अपनी जबान पर मत लेना। दरअसल Chris Rock ने Will Smith की पत्नी actress singer Jada Pinkett Smith के गंजेपन को लेकर मजाक किया। दरअसल Will Smith की पत्नी जेडा स्मिथ एलोपेशिया की मरीज है, जिसके कारण उन्हें गंजेपन का शिकार होना पड़ रहा है। इसी के चलते इस ऑस्कर अवार्ड में जब Chris Rock ने Will Smith की पत्नी का मजाक उड़ाया तो उनसे बर्दाश्त नहीं हो पाया।
Wow, dude. It was a G.I. Jane joke.
Keep my wife's name out your fucking mouth!
I'm going to, okay?
अक्सर होस्ट किसी भी फंक्शन का माहौल खुशमिजाज रखने के लिए अपना मजाकिया अंदाज जताते हैं, लेकिन हर एक मजाक की हद होनी चाहिए। किसी भी मजाक के कारण किसी के व्यक्तित्व को ठेस ना पहुंचे और माहौल ख़राब ना हो। DRV news में बस अभी के लिए इतना ही। DRV news channel को सब्सक्राइब कीजिए, इस पर कमेंट, इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।